हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने, अपने YouTube channel create wealth Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से IDFC first bank की। IDFC first bank जो कि ऊपर के लेवल से अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है, तो किस लेवल के ऊपर हमें नज़र रखनी चाहिए और कहां पर हम इसे ले सकते हैं या क्या टारगेट्स हो सकते हैं या किसे अभी इग्नोर करके चलना चाहिए, स्ट्रेंथ कैसी है उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमने मंथली चार्ट ही इसका लगा रखा है ताकि लॉन्ग टर्म की चीज़ें हमें दिखाई दें, पास्ट की हिस्ट्री कैसी है वो चीज़ पता चले। तो फोर्टी के आसपास की आर एस आई है, यानी आर एस आई काफ़ी वीक है। आप इसका पूरा चार्ट देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक अच्छा खासा इसका रजिस्टेंस क्रिएट हो चुका है और ये स्टॉक जो है मंथली चार्ट के ऊपर यहाँ पर रजिस्टेंस जो है फेस करता हुआ नज़र आ रहा है। अगर बात करें इस टाइम पे जो प्राइस है वो चौंतीस रुपये के आसपास का है, थर्टी थ्री पॉइंट नाइन। और यहाँ पर आप देखेंगे इस टाइम ये जो शेयर था बत्तीस रुपये सत्तर पैसे दो हज़ार अठारह के आसपास में पहुँच चुका है। अगर बात करें इसके ऊपर वीकली चार्ट के ऊपर तो इस टाइप से पूरा का पूरा शेयर आपको दिखाई देगा। और यहाँ पर देखिए जो चार्ट पैटर्न इसका बन रहा है वो एक डाउन ट्रेंड का चार्ट पैटर्न है पूरी पूरी तरह से। आप देखिए यहाँ पर एक लो पे सपोर्ट लेता हुआ, ऊपर रेजिस्टेंस लगातार फेस करता हुआ, और काफ़ी वीडियो हमने इस पर बनाई थी और बताया था कि जब तक स्टॉक इस वाले रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर नहीं जाएगा तब तक हमें इसके अंदर कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए। अब कहाँ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अगर स्टॉक निकलता तो हो सकता है ये सिक्सटी एट सेवेंटी के आसपास ब्रेकआउट करता, यहाँ पर निकलता तो सिक्सटी के आसपास ब्रेकआउट करता, यहाँ पर निकलता तो फिफ्टी के आसपास ब्रेकआउट करता, यहाँ पर फोर्टी के आसपास ब्रेकआउट करता। तो नहीं कह सकते कहाँ पर ब्रेकआउट करेगा, डिपेंड करता है कि किस लाइन के आसपास ये ब्रेकआउट करता है। तो वहीं पर इसकी थोड़ा सा ट्रेंड चेंज होता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर देखिए लगातार नीचे के लेवल पर सपोर्ट ले रहा है और अगर शेयर इस लाइन के आसपास फिर से आता है तो देखिए जो लेवल निकल कर आते हैं लगभग थर्टी रुपीज़ के आसपास के निकल कर अब इसके अंदर आ रहे हैं। इंडिकेशन यही है कि थर्टी रुपीज़ के आसपास स्टॉक जो है पहुंचता हुआ नजर आ सकता है। अगर वीकली आर एस आई भी देखें तो थर्टी के आसपास की है, यानी यहाँ पर बिल्कुल भी स्ट्रेंथ इस टाइम नज़र नहीं आ रही है कि स्टॉक कुछ भी ब्रेकआउट करने के मूड में है। अगर डेली चार्ट पे देखिए तो इस टाइप का पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न आपको दिखाई देगा और इस चार्ट पैटर्न में आप क्लियरली देख सकते हैं कि स्टॉक जो है टोटली डाउन ट्रेंड के अंदर है और इसकी जो आ, जो ब्रेकआउट इसने दिया है लगभग यहाँ पर फोर्टी रुपीज़ के आसपास में, उसके बाद से स्टॉक के अंदर काफ़ी ज़्यादा गिरावट थी और अगेन इसने जो नेक्स्ट जो ब्रेकडाउन दिया है थर्टी सेवन पॉइंट सेवन के आसपास में, वहाँ से देखिए स्टॉक ने फिर से इसे रिट्रेस करने की भी ट्राई की है। आप अगर देखें यहाँ ध्यान से, यहाँ पर दो बार इसने थर्टी सेवन पॉइंट सेवन के आसपास जो है अपना बेस बनाया, उसको प्रोटेक्ट करने की ट्राई की। अगेन जब इसने यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया तो नीचे के लेवल से फिर शेयर ऊपर जाता है, बट उसको जो है क्रॉस नहीं कर पाता है। तो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव अब इसके लिए काफ़ी ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन बनने वाला है, इसको क्रॉस करके ऊपर जाना काफ़ी टफ होने वाला है इसके लिए। और आप देखेंगे जो रेजिस्टेंस जोन था ये वाला, जिसकी हमने बात की कि काफ़ी टाइम से इसे क्रॉस नहीं कर पा रहा, अब अंदर ही आप देखेंगे एक और रेजिस्टेंस जोन क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है और जब तक स्टॉक इस लाइन को ब्रेक नहीं करता है तब तक ऊपर जाता हुआ नज़र नहीं आएगा। तो सबसे पहले इस लाइन को ब्रेकआउट करना जरूरी है। अगर ये आज भी इसको ब्रेकआउट करता है तब भी स्टॉक का जो प्राइस है पहले थर्टी सेवन पॉइंट फाइव तक ही जाएगा, उसके बाद इस लाइन तक जाता हुआ नजर आएगा। तो नियर टर्म में काफ़ी रजिस्टेंसेज इसके अंदर क्रिएट हो चुके हैं। और सबसे बड़ी बात है जो <clears throat> जो नियर टर्म में इसने थर्टी फोर पॉइंट टू का जो लो का दिखाया था उससे भी नीचे अब स्टॉक जो है पहुंचता हुआ नजर आ रहा है थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स के आसपास का। तो सबसे पहले आपको नज़र रखनी है, अगर थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स को अगर ये ब्रेक करके नीचे की तरफ जाता है तो स्टॉक जो है थर्टी टू के लेवल और देन थर्टी के लेवल दिखा सकता है। बिल्कुल इसके अंदर से आ, कोई भी लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट का नज़रिया नहीं है जब तक चार्ट इस टाइप का आपको दिखाई दे रहा है एक डाउन ट्रेंड में। जब तक ट्रेंड चेंज नहीं होता ये नहीं कह सकते हैं कि स्टॉक कितना और नीचे जाएगा। तो अभी के जो लेवल्स हैं, आप पहले तो थर्टी थ्री के आसपास ही नज़र रखिए। थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स को ब्रेक करता है तो थर्टी थ्री और देन थर्टी टू, क्योंकि एक रुपया भी अब तीन चार परसेंट के बराबर है इसका। तो थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स को अगर ब्रेक करता है तो थर्टी थ्री और देन थर्टी टू और उसके बाद थर्टी के लेवल अल्टीमेटली ये दिखा सकता है। तो बिल्कुल इसके ऊपर नज़र रख के चलिए और ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस लगा के चलिए, और अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आप अपने रिस्क पे कीजिए और जो है इसकी जो पॉलिसीज हैं जो रिस्क मैनेजमेंट की उनको फॉलो करके कीजिए, क्योंकि ये स्टॉक जो है इस टाइम काफ़ी वीक होता हुआ नज़र आ रहा है। थैंक यू, धन्यवाद।